Hello everyone, I hope you all are doing well and learning from my video. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे sceptre. Sceptre क्या है, हमारी काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है क्योंकि जो हमारे new parliament building है, ये आपको पता है 28 मई को इसका इनॉग्रेशन है। तो इस इनॉग्रेशन से पहले क्या बात चल रही है कि हम इसके अंदर sceptre को भी इंस्टॉल करेंगे। अभी स्पेक्टर होता क्या है, जो sceptre होता है ये हमारी एक लंबी सी स्टिक होती है और इसके ऊपर हमारे नंदी महाराज होते हैं, जैसे कि आपको इस पिक्चर में भी दिख रहा है, ठीक है। नंदी महाराज इसके ऊपर बैठे होते हैं। इसको इंस्टॉल करने की बात चल रही थी, बट हाँ अब इसको डेफिनेटली इंस्टॉल किया जाएगा पार्लियामेंट के अंदर। अब ये जो sceptre होता है इसको हम sengol के नाम से भी जानते हैं। और ये अब sengol क्या होता है, sengol एक तरह से एक हमारी आइडियोलॉजी को दर, दर्शाता है। ये जो सिंबल होता है कि ये बताता है कि जो हमारा इंडिया है वो इंडिपेंडेंस है, सॉवरेनिटी है इसके पास, ये डाइवर्स है और इसके बाद डाइवर्सिटी इन हेरिटेज है, तो इस चीज़ को ये दर्शाता है। तो अब आपको sengol के बारे में क्या पता होना चाहिए, इसकी हिस्ट्री। तो हिस्ट्री को जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे आपको बताया हमारा देश जब आज़ाद हुआ था 1947 में हमारा देश आज़ाद हुआ था, तो उस टाइम पे जो हमारे आ, वो थे वाइसराय थे लॉर्ड माउंटन, उन्होंने क्या कहा था कि आपको हम आज़ादी तो दे रहे हैं तो आप उसके लिए क्या करोगे, क्या मतलब कुछ एक प्रोग्राम वगैरह करोगे जिससे मतलब आपको पता भी चले कि हमने आपको आज़ाद कर दिया, एक प्रूफ ऑफ एविडेंस की तरह बात है। तो इन्होंने इसके रिगार्डिंग इससे बात की थी। तो लॉर्ड वाइसराय जो था ना, उन्होंने क्या नाम है एक तरह से ये स्टिक sengol स्टिक है ना, हमारे जो पीएम थे उस टाइम पे, हमारे पीएम कौन थे, जवाहरलाल नेहरू, नेहरू जी को दी थी कि अब हमने आपको ब्रिटिश से रिलीफ कर दिया और आपको एज अ इंडिपेंडेंट इंडिया बना दिया। तो इसकी नॉर्मल हिस्ट्री आपको देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ इसके बारे में क्या है, जो इतिहास में बात करेंगे कि इस एज अ sengol जो हमारा sceptre है इसको क्यों लेके आए, क्यों इसी को दिया गया कि और कोई चीज़ नहीं दी गई। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारा जो sengol है वो डेराइव्ड हुआ है, किस चीज़ से हुआ है, ये हमारे तमिल वर्ड से डेराइव है, तमिल वर्ड जो जिसको हम सिमाई बोलते हैं, ठीक है, सिमाई। और ये जो सिमाई होता है, ये सिमाई क्या है, ये एक राइटियस राइटियस और पीसफुल प्रीशियस जो चीज़ें बताता है ना वो है, ठीक है। और ये किस चीज़ से बना हुआ है इसका, ये गोल्ड और सिल्वर से बना होता है एंड एंड इसके ऊपर क्या लगा होता है, डेकोरेटिव प्रीशियस स्टोन वगैरह लगे होते हैं, ठीक है, गोल्ड सिल्वर और इसके अंदर प्रीशियस आपको स्टोन्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। जैसा कि पता है जो हमारा सिंगल sceptre था ये एक तरह से जो हमारे पहले के टाइम पे थे ना, जो राजा महाराजाओं का टाइम था, ठीक है, वहाँ पे चोला चोला रूल चला था, ठीक है, चोला एम्पायर। उस चोला एम्पायर में इसका बहुत ज़्यादा महत्व था। जैसे कि जो भी राजा रूल करता था ना, तो उसके पास ये आपको देखने को मिल रहा था sceptre. अब ये जब sceptre उन लोगों के पास देखने को मिल रहा था तो उससे क्या दर्शाता था कि वो जो है लॉन्गेस्ट रूलिंग वो है राजा है, और उसके बाद वो उसने इन्फ्लुएंस कर रखा है बहुत बड़ी डायनेस्टी को। और ये हमारा कहाँ देखने को मिल जाता था? साउथ इंडिया में। तो उस टाइम पे क्या था, चोला एम्पायर के इस रूल को ना फॉलो किया गया था। कहाँ का? तमिलनाडु, केरला, जितने भी साउथ के आपको बात करेंगे, आंध्र प्रदेश हो गया, तेलंगाना, है ना, श्रीलंका, तो इसमें नाइन्थ से लेके थर्टीन सेंचुरी सी तक इसको फॉलो किया गया था। और इसमें क्या होता था कि ये जो हमारा दर्शाता था sceptre, उस टाइम पे हमारा sceptre दर्शाता था कि sceptre जो है एक मिलिट्री पावर है, ठीक है, मिलिट्री पावर है। उसके साथ साथ इसके पास जो है मैरीटाइम ट्रेड करने की वो है, एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंसी है, कल्चरल कल्चर को दर्शा रहा है, आर्किटेक्चर को दर्शा रहा है, तो ये काफ़ी सारी चीज़ों को उस टाइम पे दर्शाता था। तो इसलिए मतलब इसको लेके आएगा। और इसका जो हमारा चोला एम्पायर था ना, उस टाइम पे क्या होता था कि कोई भी अगर राजा चेंज हो रहा है, ठीक है, किसी का भी एम्पायर अलग हो रहा है, चेंज हो रहा है, तो उस टाइम पे ये ना एक दूसरे को दे के, ठीक है, आज अगर एक किंग रूल कर रहा है तो ये किंग अगर कोई दूसरा बन रहा है तो उसको इसी को दे के संबोधित किया जाता था और इसको मतलब as a transfer of power की बात कर देते थे कि इसके पास ट्रांसफ़र ऑफ पावर चली गई है इसके थ्रू, ठीक है, जो हमारा sceptre है। और sceptre का आपको पता है इसके पास मिलिट्री पावर भी है, मैरीटाइम ट्रेड भी है, एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंसी है, उसके साथ साथ उसके पास कल्चर, आर्किटेक्चर, टेम्पल, इन सब की सारी बात हो जाती है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है, एक तरह से जब इसको दे दिया ना तो इसका मतलब आगे वो रूल करेगा। तो इसके लिए जब ट्रांसफ़र ऑफ पावर होता था एक तरह से प्रॉपर सेरेमनी होती थी, ठीक है, सेरेमनी हमारी बहुत प्रॉपरली की जाती थी, उसमें कोई भी मतलब बहुत अच्छे से इसको वो किया जाता। अब उस टाइम पे ये तो बहुत ज़्यादा हिस्ट्री हो गई, तो इस हिस्ट्री के टाइम पे इसको क्यों इंडिपेंडेंस के टाइम पे लेके आया गया, ठीक है, जब हमारा इंडिपेंडेंस हुआ तो इसी को क्यों लेके आया गया, हम उसकी बात करते हैं। लाइक जैसे कि मैंने बताया था, जब लॉर्ड जो हमारे थे वाइसराय थे, उन्होंने कहा था कि हमें क्या नाम है, आपको ट्रांसफ़र कर रहे हैं हम पावर का, ठीक है, आपको एज अ ब्रिटिश से हम रिलीफ कर रहे हैं, और तो आपको क्या दिया जाए कि जो एक तरह से पहचान बना सके, ठीक है। तो उस चीज़ पे जो हमारे पीएम बनने वाले जो पीएम जवाहरलाल नेहरू थे, तो इन्होंने डिस्कशन किया था। इसका डिस्कशन किससे किया था, कंसल्ट किससे किया था, ये हमारा कंसल्ट किया था जो हमारा सी राजा गोपालचरण है, ठीक है, सी राजा गोपालचरण, इनसे इसने चारे से डिस्कस किया था, जिसको हम राजा जी राजा जी के नाम से भी जानते हैं। तो इनसे डिस्कशन किया था, तो इन्होंने सजेस्ट किया था कि हमें चोला मॉडल को फॉलो करना चाहिए। अब चोला मॉडल जैसे मैंने आपको बताया, चोला मॉडल में यही हमारा स्क्रिप्टर और हमारे स्क्रिप्टर को दे के एक तरह से ट्रांसफ़र ऑफ पावर की जाते थे, तो इन्होंने इसको सजेस्ट किया था। तो इसी को सजेशन को लेके हमारा वाइस रॉय से हमने ये लिया था और एक तरह से इसको बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल उस टाइम पे माना था। तो जब ये लेके इसकी ट्रांसफ़र ऑफ पावर कंप्लीट हो गई थी, तो और जब ये ट्रांसफ़र ऑफ पावर कंप्लीट हो गई थी तो इसने क्या रिफ्लेक्ट किया था, एक तरह से जब हमने ये स्क्रैप, अ, sceptre ले लिया था तो इसने एक तरह से ये रिफ्लेक्ट किया था जो हमारा इंडिया है वो एंशिएंट सिविलाइजेशन है कि हम एंशिएंट, अब हम आज़ाद हो गए तो हम एंशिएंट को नहीं भूलेंगे, अपना जो पुराना एंशिएंट टाइम था, और उसके साथ साथ हमारी culture, अलग-अलग कल्चरल डाइवर्सिटी होती है, तो एक तरह से पावरफुल हम बन रहे हैं, तो ये सारी की सारी चीज़ें थी। अब इसके बारे में आपको और क्या पता होना चाहिए कि इसने क्राफ्ट किसने किया था, ठीक है। इसको क्राफ्ट किया था वुमिदी बंगारू चेट्टी ने, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा फेमस ज्वेलर था हमारा मद्रास का, जिसको आज के टाइम पे हम चेन्नई बोल देते हैं, और अभी तक ये जिंदा है, ठीक है। अगर ये हम, अ, इसको करते हैं तो बाद में इसको सम्मानित भी किया जाएगा। और इसके इसने क्राफ्ट किया था, इसने इसका डिज़ाइन तैयार किया था, बस अदर दो पर्सन थे जिन्होंने इसको बनाया था। और जैसे कि मैंने बताया ये गोल्ड और सिल्वर का बना होता है, उसके ऊपर प्रीशियस स्टोन्स लगे हुए हैं, तो इसकी एक तरह से मन-, बनावट ऐसी थी। तो जैसे इसके ऊपर टॉप ऑफ, अ, द लेयर आप देखोगे कि नंदी और नीचे स्ट्रिक का, और इस पर बहुत अलग-अलग मतलब आर्किटेक्ट, अ, मतलब ये डिज़ाइन बने हुए हैं, ठीक है, जो हमारे एंशिएंट को दर्शा रहे हैं। तो जैसे कि नंदी है इसके ऊपर, तो नंदी आपको पता है न्याय के लिए बोलता है, तो एक तरह से टॉप को इतना अच्छे से वो सारी चीज़ें बताई। अब जैसे मैंने आपको इसका ये बता दिया क्यों मतलब उस टाइम पे इंडिपेंडेंस के टाइम पे लिया गया था और किसने इसको बनाया था, ये सारी हमारी बात हो गई है। तो अब हम इसको जो, अ, sengol है, sengol को हम अपनी पार्लियामेंट बिल्डिंग में क्यों रख रहे हैं, new parliament building जो है हम इसमें क्यों रख रहे हैं, इसकी बात करते हैं। अब इसको जो यहाँ पे रखने का रीज़न है ना, वो यही है कि हमने जैसे 1947 ने नेहरू ने लिया था, और इसके बाद क्या करा, नेहरू ने लेके इसको दिल्ली में काफ़ी थोड़े टाइम के लिए दिल्ली में रखा था। उसके बाद इसने क्या था, इसको डोनेट कर दिया था। कहाँ पे डोनेट करा था, जैसे आपको पता है प्रयागराज में है ना, हमारा प्रयागराज में आनंद भवन म्यूजियम है, ठीक है, आनंद भवन म्यू-, म्यूजियम है, उसमें इसको डोनेट कर दिया था, जहाँ पे नेहरू जी की मतलब पुरानी, अ, अ, चीज़ें हैं जो हमारे आज़ाद, आज़ादी के टाइम पे, अ, आ, यूज़ हुई थी, उन सारी चीज़ों को संभाल के रखा गया, तो वहाँ पे इसको भी रख दिया था, म्यूज़ियम में डोनेट कर दिया गया था। और एक तरह से ये, अ, जो है ना म्यूज़ियम, आनंद भवन म्यूज़ियम, ये जो हमारे, अ, जवाहरलाल नेहरू हैं, प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू थे, इनके फादर ने बनाया था, उन्होंने एस्टेब्लिश किया था। ये क-, कब एस्टेब्लिश किया था, 1930 के अंदर। तो वहाँ पे इसको रखा हुआ है, तो वहाँ से हम लेके इसको एज अ हम new parliament building में करेंगे, क्योंकि वहाँ पे एक तरह से हमारी प्री-, अ, प्रीशियस चीज़ों को हमने एज अ हिस्ट्री के रूप में प्रिजर्व करके लगाया, जो हमारे लेगेसी एक तरह से इंडिया के फ्रीडम मूवमेंट जो, जो हुए थे, जिन जिन लोगों ने, अ, हिस्सा दिया था, उन लोगों की यादों के लिए रखा गया। तो इसके अंदर ये ना 70 सालों से रखा हुआ है, ठीक है, 70 साल से sengol जो हमारा Sceptre है, इसको सत्तर सालों से वहाँ पे रखा हुआ है, तो इसमें अब भी हम इसको अपने new parliament building में इसको रखेंगे। अब new parliament building में जो हमारी बनी है तो उसमें कहाँ पे रखेंगे, जो हमारा new parliament building है वहाँ पे इसको हम रखेंगे, जो हमारा स्पीकर की सीट होती है, स्पीकर की सीट के बिल्कुल साइड में रखेंगे, ठीक है, जो कि एक तरह से एक्सप्लेन करेगा कि हम हिस्टोरिकली कैसे कनेक्टेड हैं, हमने कितनी मेहनत करके अपनी आज़ादी ली है, तो उसका ये मीनिंग दिखाएगा। और ये एज अ सिंबल की तरह वर्क नहीं करेगा, ये मैंने आपको पहले भी बताया, ये सिंबल की तरह नहीं वर्क करेगा, एक तरह से ये स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजेगा, ठीक है, स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजेगा हर किसी को कि हमारा जो है इंडिया, एक तरह से हम एंशिएंट ट्रेडिशन को भी फॉलो करते हैं, हम वैल्यूज़ भी मानते हैं एंड कल्चरल जो चीज़ें हैं उनको भी वैल्यू देते हैं। एंड हमारा जो कंट्री है वो डाइवर्स इन नेचर है, इसके अंदर आपको रिस्पेक्टफुलनेस भी देखने को मिल जाती है, प्लूरलिटी भी देखने को मिल जाती है, तो ये सारी की सारी चीज़ें इधर से आएगा। तो new parliament building में इसको रखा जा रहा है और आपको पता है इसका जो इनॉग्रेशन हो रहा है वो अट्ठाईस मई को हो रहा है। I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई and thank you so much for watching my video.